स्टूडेंट्स, जय माँ सरस्वती। सो स्टूडेंट, हमारी Practice एक्सरसाइज स्टार्ट थी जिसमें हमने सिक्स तक अपने क्वेश्चन को कंप्लीट कर लिए थे, जो लाइंस वाला हमारा ये चैप्टर चल रहा था। सो I hope आपको समझ में आया होगा। तो चलते हैं आज सेवन्थ क्वेश्चन पे। देखिए यहाँ पे क्या है, in figure determine the value of Y. तो हमें ये, ये और ये गिवन है, हमें वाई की वैल्यू फाइंड करनी है। अगर हम गौर से देखें तो ये वाला एंगल किसके इक्वल होगा, इसके इक्वल होगा ना। तो अगर ये फाइव वाई है तो ये भी क्या हो जाएगा हमारा, फाइव वाई। तो हम अगर फिर इस वाले एंगल पे ध्यान देते हैं तो ये क्या है, सप्लीमेंट्री। हमारा सप्लीमेंट्री एंगल क्या होता है, जिसका सम क्या आता है हमारा वन एटी आता है ना। तो अगर इन तीनों को हम प्लस करें, five Y plus five Y plus two Y, तो क्या आ जाएगा हमारे पास। अगर इन तीनों को ऐड कर लेते हैं तो देखो ऐड करके देखते हैं क्या आएगा। तो हमारे पास है five Y plus five Y plus two Y, ठीक है। तो इज इक्वल टू हमारा कितने का होगा, वन एटी का। Five plus five ten, ten plus two twelve, twelve Y आ गया। अब is equal to one eighty के हो जाएगा, ठीक है। अब वाई इज इक्वल टू कितना हो जाएगा, one eighty by upon twelve हो जाएगा। तो ट्वेल्व से हम वन एटी को करते हैं, ट्वेल्व से वन एटी, तो फर्स्ट टाइम, अ, ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व होगा, यहाँ पे आ जाएगा सिक्स, ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटीन होता है, तो ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटीन आ गया। तो हमारा y is equal to कितना आ गया यहाँ पे, फिफ्टीन, फिफ्टीन आ गया ना y is equal to. तो y is equal to fifteen. तो देखो आंसर नंबर कौन सा राइट है, C is right answer. Okay, तो इस तरह से करेंगे। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यहाँ पे क्या दे रखा है हमको, एक फिगर दे रखा है। ओके, तो इसमें क्या कह रहा है, in this given figure if P Q parallel R S and हमारा कौन सा Q P T is equal to इतना दे रखा है एंड ये इतना दे रखा है इधर पे वाला, then S R T, तो हमें एस आर टी इसमें फाइंड करना है। तो सबसे पहले तो हम क्या करेंगे, अपना यहाँ पे फर्स्ट में हमें अब उस पर नहीं कर सकते ना, वहाँ पे पहले भी लिखा हुआ है, तो हम क्या करते हैं फिगर बना लेते हैं। ओके, तो चलो फिगर बनाते हैं, इसका कैसे बनेगा, इसी का जो पहले बुक में है वही देख लेते हैं, ठीक है। मैं अलग से आपको समझा रही हूँ। तो ये बन गया, कुछ ऐसी था। अब इसको नेम दे देते हैं, ये क्या है वन वन फाइव, और यहाँ पे कहीं क्यू है, ये क्यू है, यहाँ पी है, ओके, और यहाँ पे एल है, ये हमारा ट्वेंटी गिवन है हमें, और यहाँ पे कहीं आर है, ये वाला पॉइंट, और यहाँ कहाँ है, यहाँ एस है, ठीक है। अब देखो ये हमें गिवन है, हमें फाइंड क्या करना है इसमें, देखिए हमें आ, कौन सा आ, हमें फाइंड करना है इस पे जो आ, आ, क्या है फाइंड करना है, then S R T. S R T कहाँ पे हमारे पास, एस आर टी, तो हम अच्छा ये टी है, ओके, तो एस आर टी हमें ये एस आर टी फाइंड करना है, ये वाला, ओके। तो देखो कैसे करेंगे, अगर हम क्या करें इस वाली लाइन को थोड़ा आगे बढ़ा लें, कोई फ़र्क पड़ेगा नहीं पड़ेगा ना, ठीक है, तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा क्योंकि अगर ये ऐसे भी आए तो एंगल तो बनेगा ही, ओके। तो देखो इस पे देखो, अगर हम देखते हैं ये वाला और अगर हमारे पास ये वाला एंगल मिल जाए तो क्या बन जाएगा, वन एट्टी नहीं बन जाएगा। इस वाले ये ऐसे है और इस वाले एंगल को ऐसे ले आए तो वन एट्टी बन जाएगा। यानी हमारे पास क्या है, क्यू पी और इसको नेम दे देते हैं एल, ओके, यहाँ पे एल नेम दे देते हैं क्यू पी एल प्लस और क्या हो जाएगा यहाँ पे हमारा ये वाला पी एल आर या आर एल पी भी लिख सकते हैं, R L P is equal to कितना होगा हमारा वन एट्टी के आ जाएगा, ओके। तो अब ये देखो ये हमें गिवन है कितना वन वन फाइव, ये इतना गिवन है, प्लस इसको ऐसे ही रहने देते हैं, ठीक है, ये हमें गिवन ही नहीं है तो इसको कर लेंगे वन एट्टी के इक्वल। तो आर एल पी हमारा क्या हो जाएगा one eighty minus one one five हो जाएगा, ओके। माइनस कर लेते हैं तो टेन माइनस फाइव हो जाएगा फाइव, यहाँ पे सेवन माइनस हमारा वन हो जाएगा सिक्स, ठीक है, ये आ जाएगा सिक्सटी फाइव। तो ये आ गया हमारा क्या सिक्सटी फाइव आ गया, ठीक है। चलो ये सिक्सटी फाइव आ गया। अब देखो ये तो हमारा सिक्सटी फाइव आ गया। अब देखो जो आर एल पी है, R L P, R L P कहाँ पे है, आर एल पी, ये वाला एंगल, ये वाला एंगल कितना क्या होगा, R L P is equal to क्या होगा, एल आर टी, कौन सा एल आर टी प्लस कौन सा हो जाएगा हमारे पास आर टी एल। तो आर टी एल कौन सा हो गया, आर टी एल और एल आर टी मिलके कौन सा बनाएंगे, यही एंगल तो बनेगा ना। तो इस एंगल को हमारा क्या लिख लेंगे हम, जो हमारे पास क्या बन रहा है ये है जो हमारा वो इसके इक्वल होगा, किसके, एल आर टी और किसके, और एंगल आर टी एल के, कौन सा एल आर टी और आर टी एल, ये वाला एंगल ऐसे बनेगा, ये वाला ऐसे ना। तो अब रख लेते हैं इस पे इसके जो भी मान थे हमारे पास, जो भी हमारे निकला, जो भी निकले थे वो सारे रख लेंगे। तो देखो एल आर टी, हमें एल आर टी पता है, हमें एल आर, अच्छा एल आर टी ये वाला हमें पता है क्या, ये वाला, ये जो ये है ये नहीं पता ना हमें, तो एल आर टी को इधर ही रख देते हैं, एल आर टी। तो क्या हो जाएगा, L R T is equal to क्या हो जाएगा हमारे पास, R L P minus R T L हो जाएगा, इसमें से इसको माइनस कर लेंगे, ठीक है। तो अब L R T is equal to क्या हो जाएगा हमारे पास, ये हमें क्या है, ये हमें पता है एल आर पी कितना दे रखा है, सेवन सिक्सटी फाइव दे रखा है, और ये कितना दे रखा है यहाँ पे ट्वेंटी, तो इसको ट्वेंटी माइनस कर लेंगे तो कितना आ जाएगा फाइव, सिक्स माइनस टू हमारा आ जाएगा फोर। तो हमारे पास एंगल एल आर टी कितना आ गया, फोर्टी फाइव आ गया, ठीक है। अब ये तो फोर्टी फाइव आ गया हमारा, ये वाला ये आ गया हमारे पास फोर्टी फाइव, ठीक है। हम यही फाइंड कर रहे थे, ठीक है, ये वाला एल क्या है एल आर टी, ठीक है, तो यही फाइंड कर रहे थे, ये तो आ गया हमारे पास फोर्टी फाइव। अब देखो इसमें एक चीज़ और देखने वाली बात है, अगर हम देखें किस में एस आर टी प्लस इतना कर लें, कौन सा L sorry R L T कर लें तो क्या सॉरी टी आर एल कर लें तो क्या आ जाएगा वन एट्टी। कौन सा ये वाली लाइन देखो इस पर समझ में नहीं आ रहा, तो ये देखिए कुछ ऐसे बना है। अगर इस वाले लाइन पे ये फोर्टी फाइव आ गया, इसको हम फाइंड कर लेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, जो जो हमारे पास कौन सा ये कौन सा आ गया हमारे L R T, L R T find कर लेंगे तो हमारा क्या आ जाएगा इसका आ जाएगा ना। तो देखो हम क्या कर लेंगे यहाँ पे, अगर हम कर लें क्या S R T plus L R T is equal to one eighty, क्या ये सप्लीमेंट्री बना रहे हैं, देखो बना रहे हैं ना वन एट्टी का, तो एक तो हमें पहले से ही फोर्टी फाइव दे रखा है, कौन सा S R T, S R T वाला, देखो ये वाला दे रखा है हमें फोर्टी फाइव, उसको रख लेंगे फोर्टी फाइव, सॉरी ये वाला दे रखा है, तो हमें निकालना है एस आर टी फाइंड करना है, ये हमें दे रखा है फोर्टी फाइव, तो इसको is equal to one eighty कर लेंगे। अब देखो क्या रहेगा यहाँ पे, सिर्फ एस आर टी यहाँ रहा हमारे पास, अब इसको इधर ले गए तो one eighty minus forty five हो जाएगा, तो one eighty minus forty five कितना हो गया वन थर्टी फाइव, ठीक है। तो हमारा एस आर टी हमें वही फाइंड करना था, हमने फाइंड कर लिया, ठीक है। सबसे पहले लाइन को थोड़ा कर लिया आगे, ये वाला और ये वाला मिलके क्या बनाते हैं हमारा वन एटी बनाते हैं, ये हमें गिवन है, उससे हमने क्या निकाल दिया ये एंगल निकाल दिया। फिर इस इन दोनों एंगल्स में गए, एक इसमें और दूसरा इस वाले में गए, तो वो क्या बनाते हैं हमारा ये एंगल बनाते हैं, तो इस एंगल को फाइंड किया। फिर क्या करना है, देखो ये वाला एंगल और ये वाला एंगल मिलके क्या बनाएगा वन एट्टी बनाएगा ना, तो वन एटी, वन एटी वाले के लिए क्या कर लेंगे, ये वाले एंगल को प्लस जो हमें निकालना है, हमें निकालना क्या था एस आर एल निकालना था ना, एस आर टी निकालना था, वही हमने क्या निकाला लास्ट में निकाल लिया, ठीक है। तो सिंपल है, आप लोग इसको कर लेंगे, ओके। अब देखिए जो हमारे पास नेक्स्ट है, काफ़ी जल्दी जल्दी हमारा ये ख़त्म हो रहा है, कौन सा मेजरेशन, इसको हम कल देखेंगे, ओके। और इसके कुछ क्वेश्चंस में मैंने जब एक बार पहले देखा था तो इसके कुछ क्वेश्चंस में हमारा क्या था, चीज़ें गलत दी हुई हैं, ठीक है, उनको भी हम ठीक करेंगे। Thank you guys.